Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग hospitalandclinicalpharmacy का next chapter, chapter number 5, compounding in hospitals. ठीक है ना? तो compounding in hospital, compounding word से हम लोग बहुत अच्छे से वाकिफ हैं। compounding in hospital के अंदर हमें सिर्फ कुछ बातें ही पढ़नी है, ठीक है। और वो बातें क्या हैं? एक है हमारे पास bulkcompounding, एक है ivadmixture, services and incompatibilities. Incompatibilities simple सा टॉपिक है। Then totalparenteralnutrition, सारी चीजें आसान है इसके अंदर। एक चीज जो मैं तुमको यहाँ बताना चाह रहा था बेटा, वो ये बात यह है कि जो अपना अगर तुम सिलेबस पीसीआई वाला देखोगे तो पीसीआई वाले सिलेबस में मैं पहले ही मेंशन कर चुका हूं कि चैप्टर नंबर 2 के बाद ना, जो ये वाला पीडीएफ ये नजर आ रही है ना, पीडीएफ जो पीडीएफ पीसीआई की तरफ से आ रखी है, उसमें 2 के बाद ना डायरेक्ट चैप्टर नंबर 4 मेंशन है, ठीक है ना। मैं ये वापस से ये मेंशन कर दे रहा हूँ, पिछले, अ, जो चैप्टर है थर्ड, शायद थर्ड वाले तब भी मेंशन किया था। तो फोर्थ वाला जो है उसको मैंने थर्ड लिखा है, फिफ्थ वाले को फोर्थ लिखा है और सिक्स्थ वाले को चैप्टर नंबर 5 किया है, जो कि अकॉर्डिंग सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है। चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना। तो bulkcompounding, compounding क्या होती है हम सबको पता है। कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है? कंपाउंडिंग हम लोग क्या करते हैं, मिक्सिंग करते हैं। जैसे कि मान लो किसी को एक दवा देनी है, कोई एक इंसान है, उसे बुखार भी है, एक तरह से हम लोग कह सकते हैं उसे बुखार भी है, दर्द भी है, ठीक है, और कोई इन्फेक्शन भी है, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, एक याली दवाई मिलाई, याली दवाई ली, दोनों को मिक्स कर दिया, मिक्स करके एक खुराक दे करके उसको दे दिया। क्लियर है बातें? अच्छा, अब ये कंपाउंडिंग हम हॉस्पिटल्स में कर रहे हैं, compounding in hospital. एक कंपाउंडिंग जो रेडीमेड टैबलेट बन के आती हैं, ठीक है, वो ऑलरेडी कंपाउंडेड हैं, वो डोज की फॉर्म में आ रही हैं, ठीक है। हॉस्पिटल के अंदर क्या हो गया है अब, कई बार कुछ ऐसी चीजें होती हैं कि हमें पेशेंट्स को कुछ ऐसी डोज देनी होती है जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, कुछ ऐसी मतलब प्रिपरेशन देनी होती है जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, हॉस्पिटल के अंदर ही एक छोटा सा कंपाउंडिंग एरिया, या फिर यूं कह सकते हैं छोटी सी मैन्युफैक्चरिंग, अ, पूरा प्रॉपर मशीन टाइप नहीं होती है। मैन्युफैक्चरिंग मतलब उसके अंदर मिक्सर वगैरह होगा, क्रशिंग वाली चीजें होंगी कि क्रश करके मिक्स करके एक प्रॉपर सेटअप होता है जहां पे अलग-अलग दवाइयों को मिला करके अब पेशेंट के नीड के हिसाब से वो दवा तैयार कर दी जाती है। That is simple compounding in hospital. Her hospital में नहीं मिलेगा ये, छोटे मोटे तो बिल्कुल नहीं मिलेगा ये, ठीक है ना। बात को समझना, छोटे मोटे हॉस्पिटल के अंदर कंपाउंडिंग होती ही नहीं है। बड़े बड़े हॉस्पिटल्स होते हैं, उनका अपना खुद का कंपाउंडिंग एरिया होता है अलग से। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई। तो सिंपल सी कहानी क्या है, कंपाउंडिंग क्या है, ये बड़े बड़े हॉस्पिटल की बात होती है, छोटे मोटे हॉस्पिटल में नहीं मिलता है ये। तो सिंपल सी बात है, कुछ ऐसी दवाइयां जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है या अवेलेबल हैं उस डोज में अवेलेबल नहीं है जो डोज हम चाहते हैं। ठीक है, आओ स्टार्ट करें compounding, जिसकी डेफिनेशन तो हम मेरे ख्याल से काफी समय से पढ़ते हुए आ रहे हैं, तो इसकी डेफिनेशन में कोई दिक्कत नहीं होगी। Drug compounding is often regarded as the, क्या है ड्रग compounding, क्या है, regarded as the process of combining. एक प्रोसेस है जिसमें हम कंबाइन कर रहे हैं, मिक्स करते हैं, कंबाइन किया, मिक्स कर दिया, और या फिर ऑल्टरिंग इंग्रेडिएंट्स, इंग्रेडिएंट्स को ऑल्टर कर दिया, <coughs> उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं उसको थोड़ा सा कम ज्यादा कर दिया, ऑल्टर मतलब उसमें बदलाव ला दिया। क्या ला दिया? बदलाव ला दिया। ठीक है, टू क्रिएट अ मेडिकेशन, ठीक है, कंबाइन करके, मिक्स करके या ऑल्टर करके उसके इंग्रेडिएंट्स को बदल करके एक ऐसी मेडिसिन बनाएंगे जो कि tailored to the need of an individual patient. Tailored, tailor का काम क्या होता है? टेलर जो कपड़ों वाला होता है, कपड़ा वही है, दो मीटर का लेके आते हैं हम लोग, लंबा और छोटा आदमी, लेकिन फिटिंग के, हर इंसान की फिटिंग के हिसाब से कपड़े सिलता है। वैसे ये मेडिसिन भी टेलर्ड की गई है इंडिविजुअल की नीड के हिसाब से, उसको कैसी नीड है उसके अकॉर्डिंग डोज का एडजस्टमेंट करके फाइनली उसको दी जा रहा है। ये नहीं कि मार्केट में 500 मिलीग्राम आ रहा था वही चला दो ना, हम लोग उसकी डोज के हिसाब से क्या करेंगे, उसे मान लो साढ़े तीन सौ चाहिए, अब भाई या तो डेढ़ सौ आती है या पाँच सौ आ रही है, साढ़े तीन सौ नहीं आ रही है, तो उसकी नीड के हिसाब से हम लोग टेलर, टेलर का काम क्या होता है, टेलर एक इंग्लिश का वर्ड है, किसी के नीड के अकॉर्डिंग कोई काम करना, टेलरिंग। बात समझ में आ गई? Okay, compounding includes combining of two और मोर ड्रग्स, इसके अंदर दो या दो से ज्यादा ड्रग्स को हम लोग मिक्स करते हैं, कंबाइन करते हैं। ओके, नाउ और एक डेफिनेशन देख लें। Compounding in hospital pharmacy is preparation of, या फिर हम इसको इस तरह से देखें, जो compounding है hospitalpharmacy के अंदर, ये क्या है, preparation of customized formulation. Customize मतलब कस्टम, कस्टमाइज करना, जरूरत के हिसाब से चीजों को बनाना, कस्टमाइज फॉर्मुलेशन, ऐसा फॉर्मूला तैयार करना जैसी नीड है पेशेंट की। ठीक है, customize formulation of a medication to fulfil the unique need of patient. Patient की जो यूनिक नीड है उसे क्या चाहिए उसके हिसाब से हमने दवाई बनाई। ठीक है, of patient which can not be fulfilled by commercially available product. क्यों हमने कस्टमाइज करी, क्यों हमको बनानी पड़ी? क्योंकि जो कमर्शियली अवेलेबल प्रोडक्ट हैं, जो मार्केट में पहले से प्रोडक्ट मौजूद हैं, उनको, उनकी डोज पेशेंट की नीड के हिसाब से मैच नहीं करती हैं। ऐसा होता है बेटा, बहुत से तुम लोगों को लगता होगा यार ऐसा कैसे होता है, डॉक्टर तो हम कहीं जाते हैं, डॉक्टर तो हमको वही टैबलेट ला के दे देता है, तो नॉर्मल चीजें देखने को नहीं मिलेगी। ये बड़े-बड़े Hospitals के अंदर hospitalpharmacy है, hospitalpharmacy की बात हो रही है, जहां hospitalpharmacy होगी वहां हॉस्पिटल compounding होगी। कभी बड़े हॉस्पिटल में जाओ तो बात करना कि भैया यहाँ hospitalpharmacy है क्या, वो बोलेगा है, तो वहां पे ये सब बातें करना क्या भैया ये सब चीजें होती हैं क्या, वो बोलेगा हाँ भैया होती है हमारे यहाँ पर।
कहना भैया मैं फार्मासिस्ट हूँ, जस्ट एज अ नॉलेज के लिए पूछ रहा हूं मैं कि मैंने पढ़ा है, कभी छोटे मोटे हॉस्पिटल में नहीं देखा है, करके देखना ये, ठीक है। अगला इंसान जब जानेगा ना कि तुम भी फार्मासिस्ट हो तो तुमको थोड़ी सी तवज्जो देगा वो, अच्छा तुम भी फार्मासिस्ट हो बेटा, ऐसा होता है, वो बताएगा, ठीक है ना। अगर बहुत ज़्यादा बिजी नहीं हुआ तो, ऐसा नहीं कि वो काम में बहुत ज़्यादा बिजी हो तुम जाके बीच में कहो भैया बताओ भैया बताओ, ऐसा मत करना, हड़का देगा नहीं तो वो, ठीक है। आगे आते हैं। अब physician may choose to prescribe a compounded medication for patient with unusual health need such as, ठीक है। तो क्या कह रहा है, फिजिशियन में चूज टू प्रिस्क्राइब, फिजिशियन जो होता है वो चूज करता है प्रिस्क्राइब या कंपाउंडेड मेडिकेशन, एक कंपाउंडेड मेडिकेशन को देना चूज करता है किसी पेशेंट को, कब, with an unusual health need such as, उसकी एक ऐसी हेल्थ है जो कि अनयूजुअल है, नॉर्मली ऐसी हेल्थ होती नहीं है पेशेंट की, साधारण हेल्थ में तो हम टैबलेट पकड़ा दिया ठीक है, ठीक है। कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिन कंडीशन से हम कमर्शियली जो मेडिसिन आ रही हैं टैबलेट सिरप हम नहीं दे सकते उनको, ठीक है। अब क्या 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 कंडीशन हो सकती है, कुछ ऐसी सिचुएशन हो सकती है who can not take commercially prepared drug, ऐसे पेशेंट जो कमर्शियली प्रिपेयर्ड ड्रग नहीं ले पा रहे हैं, who require limited dose strength, जिसको डोज स्ट्रेंथ लिमिटेड चाहिए, यानी कि हमारे पास मिनिमम 50 एमजी की क्या आ रही है डोज आती है मार्केट में, लेकिन पेशेंट को कितनी चाहिए, 7 एमजी की डोज कैलकुलेट की गई उसकी हेल्थ के हिसाब से कि इसको तो 7 एमजी की डोज चाहिए, 50 एमजी को कित-, कैसे तोड़ोगे तुम, कितना तोड़ लोगे 7 एमजी मिले तो बनानी पड़ेगी फिर। Who require different formulation such as turning pill और लिक्विड, ठीक है ना, जिसको कुछ थोड़ा सा क्या है अलग से अलग टाइप की प्रिपरेशन चाहिए होती है, जैसे कि टर्निंग पिल है, लिक्विड वगैरह है अपने पास। Who require allergen free medication, जिसको एलर्जन फ्री मेडिकेशन, एलर्जन मतलब जो एलर्जी क्रिएट ना करे, ऐसी मेडिकेशन चाहिए, क्योंकि मार्केट में जितनी मेडिसिन आती है उन सबकी एलर्जिक कंडीशन होने की संभावनाएं होती हैं। Children who want flavour compounds, मान लो कोई ऐसी मेडिसिन है जो मार्केट में है लेकिन उसका फ्लेवर अच्छा नहीं है, लेकिन बच्चे को देनी है, बच्चा जब तक फ्लेवर अच्छा नहीं होगा खाएगा नहीं, तो ऐसी सिचुएशन में फ्लेवर्ड कंपाउंड्स बनाने पड़ते हैं। तो कई सारी सिचुएशन है जब फिजिशियन कहता है कि नहीं भैया इसको कंपाउंड दवा देनी पड़ेगी, मार्केट में अवेलेबल नहीं है। Now formulation compounded in hospital pharmacy, कौन कौन से फॉर्मुलेशंस hospital pharmacy में दिए जाते हैं? तो कुछ मिक्सचर्स होते हैं जैसे कि expectorant, anti diarrhoeal, sodium citrate, ठीक है, सिरप्स है, वसाका, कोडीन, सोल्यूशन एंड सस्पेंशन हो सकते हैं, topical semi solid ointment, cream, paints, paste, gargles जो गले में गार्गल के पोटेशियम परमैंगनेट गार्गल, लोशन हो सकता है, कैलामाइन लोशन बना करके दे हॉस्पिटल में। Majority of these formulations are compounded in hospital in accordance with the national formulary, ठीक है, यहां तक की बात करें तो ये सब प्रिपरेशंस हैं जो जनरली क्या है हम लोग कंपाउंड करते हैं एक हॉस्पिटल के अंदर। अब कह रहा है कि जो ये कंपाउंडिंग होती है ना वो नेशनल फॉर्मुलरी ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग की जाती है, ठीक है, and drug and cosmetic act के अकॉर्डिंग की जा रही है for labelling and storage requirement. उसको लेबल करना और स्टोरेज करने का, अगर मान लो <coughs> बनाई है दो चार दिन चल सकती है, स्टोर करना है, तो वो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। क्लियर है बातें? तो ये छोटा डिस्कशन हो गया हमारे पास, यहाँ पर इंट्रो हो गया। नाउ bulk compounding क्या है ये? बल्क, बल्क वर्ड से समझते ही होगे। bulk compounding कुछ लोग बच्चे समझते हैं bulk compounding बहुत सारी कंपाउंडिंग कर दी, क्यों कर दी भैया? ठीक है, bulk compounding है ना, मन में आता है कि bulk compounding इतनी, मतलब किलो खांड दवाई कौन खाता है, दो चार केजी दवाई कौन खाएगा कि bulk compounding कर दी, या आठ दस लीटर सिरप कौन पिएगा कि bulk compounding कर दी। तो bulk compounding क्यों, लोगों के मन में सवाल, बच्चों के मन में। तो बेटा bulk compounding का सिंपल से एक बात बताऊं मैं, bulk compounding मतलब होता है कि हम एक बार में दो चार केजी पाउडर लेकर के उसको कंपाउंड कर ले रहे हैं। क्यों इतनी सारी दवाई क्यों बना रहे हैं? क्या कोई एक पेशेंट खाएगा? नहीं, एक पेशेंट नहीं खाएगा। हॉस्पिटल है, मान लो किसी खास कैटेगरी के पेशेंट वहां ज्यादा आते हैं, या कुछ डॉक्टर हैं किसी खास तरह के प्रिपरेशन को ज्यादा लिखते हैं जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो उसका bulk compounding करके रख ली जाएगी, उसकी उसकी bulk compounding करके रख ली जाएगी, ठीक है। बल्क में कंपाउंड किया, बना के रख लिया, फिर उसमें छोटे छोटे डोज बना बना करके देते जा रहे हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। Now the in house preparation, in house मतलब हो गया अपना हॉस्पिटल वाला, ठीक है। The in house preparation of drugs in hospital pharmacy may be categorize into, जो इन हाउस प्रिपरेशन होती है उसको हम bulk compounding में कैटेगराइज कर सकते हैं। Preparation of non sterile drugs, ointment वगैरह होते हैं, सिरप वगैरह है, एंड स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग, स्टेराइल में कौन कौन आ जाएगा अपना आईवी, जो हम पढ़ेंगे आईवी इंजेक्शन वगैरह जो होते हैं। तो जो इन हाउस प्रिपरेशन हो रहा है हॉस्पिटल के अंदर, उसमें हम bulk compounding, non sterile drugs और स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर कैटेगराइज कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ bulk compounding भी पढ़ेंगे और स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग में आगे हम TP and total parenteral nutrition वो सब भी देखेंगे। बात समझ में आ रही है? नाउ स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग का मतलब क्या है समझो। This type of compounding is done in clean room environment using aseptic technique. Aseptic मतलब जहां पे सेप्टिक ना हो, किसी भी टाइप का कोई भी कीटाणु ना हो। टू इंश्योर, जो सुनिश्चित करेगा preparation of, to ensure preparation are की प्रिपरेशन जो हमारी है free of micro organism. Aseptic का मतलब यही हो गया कि किसी भी टाइप का कीटाणु या माइक्रोब्स वहां पर नहीं होंगे। एग्जाम्पल है इंजेक्टेबल्स, इंप्लांट्स जो बॉडी के अंदर डाले जाते हैं, या ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन जो आंखों में ड्रॉप पड़ेंगी, ये सब किसके अंदर आती हैं? स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर आ जाती हैं। Okay, Non sterile manufacturing, these types of compounding, compounding is done in a clean environment but without aseptic technique. यहाँ पे हम एसेप्टिक टेक्निक का इस्तेमाल नहीं करते, सिंपल है, बना दिया, क्रीम लोशन है, हाथ पे लगना है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, अगर उसमें कोई कीटाणु वगैरह भी होगा, कोई बॉडी के अंदर नहीं जा रहा है। ओके, एग्जाम्पल क्या है? कैप्सूल्स हैं, सोल्यूशंस हैं, सस्पेंशंस हैं, ऑइंटमेंट, क्रीम है एंड सपोजिटरीज है। अच्छा ठीक है, बॉडी के अंदर जा रहा है कैप्सूल वगैरह, लेकिन हमारे जब बॉडी में जाएंगे मुंह या पेट से होते हुए तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि जो कीटाणु वगैरह है वो रास्ते में ही खत्म हो जाएंगे, ठीक है। और ये जो था हमारा स्टेराइल वाला, ये डायरेक्ट हमारा कहां पहुंच रहा है? ब्लड में पहुंच रहा है, तो ये ज्यादा डेंजर हो सकता है ब्लड वाला, जो ब्लड में जा रहा है वो हमारा ज्यादा डेंजर हो सकता है। तो क्योंकि स्टेराइल वाला क्या है, सीधा डायरेक्ट ब्लड में जाता है, ये डायरेक्ट ब्लड में ना जाता है, जाते हुए बॉडी के अंदर होता हुआ या बॉडी के ऊपर लगाया जाता है, तो इसकी वजह से यहाँ पर एसेप्टिक टेक्निक इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं होती है। क्लियर है? आगे आते हैं। The bulk compounding program is instituted for preparation of drugs. जो bulk compounding प्रोग्राम है वो इंस्टीट्यूट किया जाता है प्रिपरेशन ऑफ ड्रग, ऐसे ड्रग को बनाने के लिए जो कि नॉट कमर्शियली अवेलेबल एंड जो कि कमर्शियली अवेलेबल नहीं है, and modified formulations to be used for clinical और इन्वेस्टिगेशन पर्पस, या जो मार्केट में अवेलेबल है उनके अंदर थोड़ा मॉडिफिकेशन चाहिए हमें, जिससे कि हम लोग क्या कर सकें, क्लिनिकल या इन्वेस्टिगेशन पर्पस में। कई बार क्या होता है, मार्केट में जो चीज़ अवेलेबल है वो उससे थोड़ा हट के चीज़ें चाहिए होती हैं, तो ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना पड़ेगा, bulk compounding का इस्तेमाल करते हैं हम लोग। bulk compounding मतलब मैंने बताया ढेर सारा बना लेंगे, जब इन्वेस्टिगेशन हो रहा है या क्लिनिकल ट्रायल्स वगैरह हो रहे हैं तो बहुत सारी दवाइयां चाहिए होती हैं एक साथ ट्रायल करने के लिए, तो bulk compounding करेंगे हम लोग, बहुत सारी एक साथ बना लेंगे बल्क में, ठीक है। Whereby sterile manufacturing is used for preparation of sterile topical solution, जबकि क्या है, जो स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग है is used for preparation of sterile topical solution, topical, ठीक है, जो टॉपिकल ऊपर की तरफ लगाए जाते हैं। Small volume injectables, special sterile products for clinical and investigation purpose, iv admixture and totalparenteralnutrition होता है या total, totalparenteralnutrition in the hospitalpharmacy. तो bulk compounding का ये बता करके फिर बता रहा है कि स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, ये सब चीजें आती हैं। हमको सिर्फ ब-, आ, स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर क्या पढ़ना है, iv admixture पढ़ना है, total parenteral nutrition पढ़ना है हमको। क्लियर है? आगे आते हैं। Bulk compounding means bulk quantity of the medicine is compounded. Bulk compound, uh, simple सा मतलब क्या हो गया, बल्क में हम लोग दवाइयां बना रहे हैं जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है या मार्केट में जिस डोज में अवेलेबल नहीं है उस डोज में बना रहे हैं। ओके, एक और इसका मतलब समझो, when one और more prescriber use the same compounded prescription. Hospital में ऐसा हो सकता है कि जो डॉ-, कई सारे डॉक्टर हैं एक ही टाइप का प्रिस्क्रिप्शन इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, जिसकी नीड मैंने बताया बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। Pharmacist will make batches of product to use when prescriptions are received, ठीक है। तो फार्मासिस्ट क्या करेगा, आ, उनके प्रोडक्ट के बैचेस बना करके तैयार कर लेगा पहले से ही, और जब प्रिस्क्रिप्शन आएगा तो वो देता चलेगा आगे। Compounded drugs are not FDA approved. ये जो कंपाउंड ड्रग्स होते हैं ये एफडीए अप्रूव्ड नहीं होते हैं, बनाया हॉस्पिटल में और इस्तेमाल कर लिया। क्लियर है? तो ये तुम्हारा एक क्वेश्चन वन मार्क्स आ सकता है कि जो कंपाउंडेड ड्रग्स हैं ये एफडीए अप्रूव्ड नहीं होते हैं। दूसरा जो यहाँ से क्वेश्चन तुम्हारा आने की संभावना है वो ये है कि क्या ये नेशनल फॉर्मुलरी और ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट को फॉलो करते हैं? तो यस, ये इसको फॉलो करेंगे। आगे आते हैं। तो ये सिंपल सी डेफिनेशन थी हमारे पास ड्रग bulk compounding की। अब ये क्वेश्चन आता है कि भाई क्यों चाहिए bulk compounding, जो मैं बता चुका हूं, लिखेंगे क्या क्या देख लेते हैं। Patient who can not take commercially prepared medicine, कई कारण ऐसे होते हैं कि पेशेंट जो कमर्शियली प्रिपेयर्ड मेडिसिन है उसको नहीं ले सकता, वो ऐसे रूप में है। मान लो किसी कमर्शियली कोई मेडिसिन टैबलेट के ही रूप में आ रही है, हमको वो सोल्यूशन के रूप में चाहिए, कोई सोल्यूशन के ही रूप में आ रहा है, हम उसे टैबलेट के रूप में देना चाह रहे हैं। तो कुछ ऐसी प्रिपरेशन आ रही है जो अवेलेबल नहीं है मार्केट में और हम जिस रूप में देना चाह रहे हैं पेशेंट को, तो हम लोग compounding करेंगे। Patient requiring limited dosage strength, limited dosage strength मतलब उसे उतनी कम स्ट्रेंथ चाहिए। जैसे मैंने उदाहरण दिया कि मार्केट में सपोज कितनी आ रही है, पचास एम जी आ रही है, हमें देनी है सात एम जी, तो ऐसी सिचुएशन में हमें compounding करनी पड़ेगी। Patient requiring an allergen free, वो सारे पॉइंट्स यहां पर आ रहे हैं रीजन वाले। Allergen free medication such as one without colour dyes, ठीक है, मैंने क्या कहा, जितनी मेडिकेशन आती है कलर वगैरह होता है, कोटिंग वगैरह होती है, उनके ऊपर क्या लगी होती है, कलर डाइज वगैरह होती है। तो कलर जो कलरिंग डाई होती है उसकी वजह से कई बार रिएक्शंस हो सकती है, एलर्जी क्रिएट हो सकती है, और हम चाहते हैं कि हमारे पेशेंट इस समय ऐसी स्थिति में नहीं है कि एलर्जी अगर उसकी बॉडी में हुई तो उसको दिक्कत हो सकती है। तो हम लोग क्या करेंगे, compounding करेंगे और उसको एलर्जन फ्री मेडिसिन तैयार करके देंगे। पेशेंट हु एब्जॉर्ब और एक्सक्रीट मेडिकेशंस एबनॉर्मली, अब कई बार ऐसी सिचुएशन है, मान लो सपोज पचास एमजी की टैबलेट मौजूद है, लेकिन पेशेंट क्या है, एब्जॉर्ब बहुत धीमा कर रहा है या एक्सक्रीट, उसकी बॉडी में उसका मेटाबॉलिज्म बहुत फास्ट हो रहा है, पचास एमजी खाता है दो घंटे में बाहर हो जा रही है मेडिसिन। ऐसी सिचुएशन में हम ऐसी मेडिसिन कंपाउंड करेंगे कि वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो या उतनी जल्दी एक्सक्रीट ना हो बॉडी से। Patient who need drugs that have been discontinued by pharmaceutical manufacturers because of low profitability. कई बार ऐसा होता है कुछ कंपनी कुछ मार्केट में दवा उतारती है, ठीक है, लेकिन उसको उतनी सेल नहीं होती है जिसकी वजह से प्रॉफिट नहीं हो रहा होता है, तो उसको फिर बंद कर देती है वो। लेकिन वो दवाई अच्छी थी, अच्छा ट्रीटमेंट देती थी वो, तो उस दवाई को भी क्या करती है, hospitalpharmacy कंपाउंड करती है अपने पेशेंट्स के लिए, ठीक है, प्रिस्क्रिप्शन आने पर। Patient facing a supply shortage of their normal drug, या नॉर्मल जो ड्रग्स हैं वो नॉर्मली नहीं आ पा रही है, शॉर्टेज है उसकी मार्केट में बहुत ज़्यादा, तो hospitalpharmacy उन नॉर्मल ड्रग्स को भी कंपाउंड करके पेशेंट के लिए तैयार कर सकती है। तो वेरी इंपॉर्टेंट रीजंस, क्या-क्या रीजंस हैं, क्यों compounding करनी पड़ रही है, ये हमें पता होना चाहिए। अब compounding करने के लिए ना हमें प्लानिंग करनी पड़ती है कि प्लानिंग करनी पड़ेगी भाई हमें कितनी डिमांड आ रही है, कितनी डोज बनाएं, है ना। मान लो दो चार के जी पाउडर की हमने टैबलेट बना डाली या चूरन बना लिया हमने कुछ, या सिरप बना लिया हमने कुछ, और चार पाँच दिन बाद वो एक्सपायर हो जाएगा, फिर तो दिक्कत आ जाएगी। तो पूरी प्लानिंग होती है यहाँ पर।
कि क्या क्या मैन्युफैक्चरिंग रिक्वायरमेंट है, समझ से जाना, बहुत सिंपल है, ऐसे मन से भी लिख सकते हो। मटेरियल रिक्वायरमेंट क्या क्या है, मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी क्या है, मैन्युफैक्चरिंग सोर्सेस क्या क्या रहेंगे, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग स्टाफ कैसा होना चाहिए, तो वो कॉमन सी चीजें हैं, फटाफट इसको डिस्कस कर लेते हैं अभी। उसके बाद ऑपरेटिंग कॉस्ट कितनी लगेगी, क्वालिटी कंट्रोल देखना पड़ेगा, नॉर्मल हो गया, पॉइंट याद करेंगे फटाफट। देखो कितना सिंपल है planning for bulk compounding. Pharmacist can predict the requirement on the basis of previous year prescribing pattern. Simple, मैं तुमसे कहूं भैया कितनी रिक्वायरमेंट है, क्या करोगे, कैसे पता लगाओगे, तुम कहोगे हम एक दिन में कितनी खपत होती है वो देख लेंगे, या पिछले साल का क्या डाटा रहा उसको चेक कर लेंगे, या पिछले एक महीने में कितनी खपत रही है। तो ऑब्वियसली बात है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है ना ये। मटेरियल रिक्वायरमेंट सबको पता है भैया, जो दवाई बनाने जा रहे हो कौन कौन सा मटेरियल लगेगा, तो रॉ मटेरियल लगता है, कंटेनर्स लगते हैं, लेबल्स लगेंगे, supplementary materials like filter paper, filter pads, ये सब चीजें जब बनाते वक्त है ना, रॉ मटेरियल तो एक तो मेन मेडिसिन हो गया, एक्टिव इंग्रेडिएंट्स, बाद बाकी क्या है, सपोर्टिंग चीजें हैं जो चाहिए हमें। Manufacturing capacity, it depends on availability of equipment and their manufacturing capacity. कितनी दवाई हम मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, छोटी मशीन होगी hospitalpharmacy के पास तो थोड़ी बनेगी, चार पांच मशीनें होंगी तो ज्यादा बन जाएगा, सिंपल सी बात है। मैन्युफैक्चरिंग सोर्सेज, अब ऐसा होने लगा है due to the rising cost of compounding and drug shortages, some hospital outsource their compounding needs. छोटे हॉस्पिटल है वो क्या करेंगे, दूसरा बड़ा हॉस्पिटल है उसका थोड़ा सा बड़ा चीजें हैं तो वहां से आउटसोर्स कर लेंगी। <coughs> वहां से क्या करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग सोर्स, उनका मैन्युफैक्चरिंग सोर्स मतलब हमारे हॉस्पिटल में ही बन जाएगी या बाहर से बनवानी पड़ेगी हमें दूसरी की hospitalpharmacy का इस्तेमाल करते हुए, तो ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, ओके। तो आउटसोर्स मतलब बाहर से बनवाना। Their compounding needs to large scale compounding pharmacies particularly of sterile injectable medication. ये सब चीजें जनरली क्या होता है, छोटे मोटे हॉस्पिटल होते हैं तो बाहर से compounding करवा लेते हैं। मैन्युफैक्चरिंग स्टाफ, ऑब्वियसली बात है, qualified pharmacist, supporting staff for bottling और लेबलिंग। फार्मासिस्ट तो सारे काम कर देगा, मेडिसिन बनके तैयार होगी, मान लो सिरप दस लीटर बनके तैयार हो गया, अब फार्मासिस्ट थोड़ा ना भरेगा बैठ के उसको, उसके लिए कोई भी स्टाफ रख लेंगे, सपोर्टिंग स्टाफ, भरना ही तो है नाप नाप के दस दस एम एल, काफी है। बात समझ में आ रहा है ना, मजेदार सिंपल है चैप्टर ये। ऑपरेटिंग कॉस्ट सबको पता है कितनी कॉस्ट लगेगी, आइडिया लगता है, क्योंकि वो पहले से भेजा जाता है, उसका पैसा आता है, है ना, सप्लाई मतलब पैसे डिमांड भेजी जाएगी, ये सब चीज़ें चाहिए, उसकी फंडिंग होती है हॉस्पिटल की तरफ से, फिर वो जाके माल लिया जाता है, प्रॉपर चीज़ें होती हैं। <coughs> क्वालिटी कंट्रोल, जो चीज़ बन जाएगा, there must be quality control to check purity, strength and stability of product. Product बनने के बाद सारा सेटअप होना चाहिए जिससे कि उसकी क्वालिटी कंट्रोल सही बना है, डोज सही बनी है, वो कितनी देर तक, कितने दिनों तक टिकेगी, कब खराब हो जाएगी, ये सारा चीज वहां पे प्रॉपर चेकअप होता है। बात समझ में आई? तो bulk compounding के अंदर ये चीज मेन थी हमारे पास। bulk compounding होती क्या है, किन कारणों से करनी पड़ती है और प्लानिंग, तीन चीजें bulk compounding के क्वेश्चन में मार्क कर लेंगे। bulk compounding, ठीक है, डेफिनेशन हो गया, डेफिनेशन, ठीक है ना, रीजन क्यों कर रहे हैं हम लोग, एंड प्लानिंग।
ठीक है, ये तीन चीजें bulk compounding के अंदर करोगे तुम लोग तैयार अच्छे से। नाउ स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, ये भी bulk compounding के अंदर ही आता है। ठीक है, अब स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर बात करें, मतलब वो क्वेश्चन डायरेक्ट bulk compounding के ओवरऑल टॉपिक को लेकर जो क्वेश्चन आता है उसी के अंदर हमारी स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग भी होती है। तो फैसिलिटीज एंड रिक्वायरमेंट क्या-क्या चाहिए होती हैं स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग के लिए। For sterile manufacture following equipments are necessary to meet the requirements of drug and cosmetic act. ये सारी चीजें चाहिए। Storage equipment for ampoule and vials, उनको स्टोर करने की जगह होनी चाहिए। Ampoule washing and drying machine होनी चाहिए, वॉश करने के लिए, धुलने के लिए। फिलिंग एंड सीलिंग यूनिट होनी चाहिए, फिल करना है और सील भी करना है। Sintered glass funnel, sintered glass funnel पढ़ा चुके हैं, सिंटर्ड ग्लास क्या होते हैं। हॉट एयर ओवन होना चाहिए, ऑटोक्लेव होना चाहिए जो क्या करेगा, स्टेराइल करेगा। Laminar air flow, laminar air flow setup होता है पूरा, जिसमें कि हमारा माइक्रोबियल फ्री, मतलब कंटेमिनेशन नहीं होता है, प्रिपरेशन हमारी माइक्रोबियल फ्री रहती है। लेवलिंग एंड पैकिंग यूनिट होनी चाहिए। तो ये सारी कंडीशंस हैं जो कि एक स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग करते वक्त एक hospitalpharmacy के अंदर रहनी चाहिए। क्लियर है? कुछ precautions, they should be of good health, sorry, some precautions and requirement of personnel, यानी कि वहां पे जो कोई स्टेराइल मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो वो एसेप्टिक एरिया है। एसेप्टिक मतलब वहां पे किसी भी तरह का माइक्रोब्स नहीं चाहिए हमें। तो वहां पे जो लोग काम कर रहे हैं उनके लिए क्या कंडीशंस है, they should be of good health, अच्छी हेल्थ होनी चाहिए। ये नहीं कि वहां जा रहे हैं खांस रहे हैं और फिर मुंह से क्या निकल रहे हैं, कीटाणु निकल रहे हैं, थूक निकल रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है। And free from any dermatological condition, बाल झड़ रहा है ये नहीं होना चाहिए, डेंड्रफ हो रहा है झड़ रहा है, हाथ में स्किन इन्फेक्शन हो रहा है खुजा रहा है, ये सब नहीं होना चाहिए, डर्मेटोलॉजिकल कंडीशन नहीं होनी चाहिए वहां पे जो लोग काम करेंगे। That might increase microbial contamination. अब ये सब होगा, डेंड्रफ होगा, बाल झड़ रहा है, ठीक है, हेल्थ अच्छी नहीं है, खांस रहे हैं, तो जो प्रिपरेशन हम बना रहे हैं उसके अंदर कंटेमिनेशन हो सकता है, माइक्रोब्स आ सकते हैं। They must have some knowledge, उनके पास कुछ तो नॉलेज होनी चाहिए about the basic principles of aseptic process, कि एसेप्टिक प्रोसेस कैसे मेंटेन की जाती है उसकी बेसिक नॉलेज उनके पास जरूर होनी चाहिए। Movements within the room should be minimum, room के अंदर मूवमेंट कम से कम होना चाहिए। जो एक बार अंदर आ गया वो आ गया, जो बाहर है बाहर, ये नहीं बार बार अंदर बाहर अंदर बाहर कर रहे हैं, वो नहीं होना चाहिए। And in and out movements are restricted during filling operation, और खासकर जब फिल कर रहे हैं, आप भर रहे हैं, उस समय इन और आउट आना जाना बिल्कुल रोक देना चाहिए। Every individual shall use fresh sterile uniform after every break period. हर एक इंडिविजुअल इस्तेमाल करेगा फ्रेश स्टेराइल यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म उसका पहनावा जो स्टेराइल है ना, पैकिंग में आती है, जैसे कि अपनी कोविड, कोविड की किट आती थी, ठीक है ना, तो स्टेराइल यूनिफॉर्म, स्टेराइल मतलब जिसके अंदर कंटेमिनेशन नहीं होगा। एक बार आपने पहन ली, इस्तेमाल कर लिया, आप बाहर भी गए हो अंदर भी आए हो, तो उसके ऊपर हो सकता है कीटाणु लग गए हो, उसको आप उतार दोगे, अगला जब बैच बनेगा तो एक फ्रेश यूनिफॉर्म पहनोगे, ठीक है, और फिर उसको मैन्युफैक्चरिंग करोगे।
ठीक है, तो आफ्टर एवरी ब्रेक पीरियड, जब भी आप ब्रेक लेके बाहर जाते हो तो आपको फिर नई फ्रेश यूनिफॉर्म पहननी पड़ेगी। Uniform consist of overalls, uniform के अंदर सारी चीजें होनी चाहिए for both man and women. अभी ओवरऑल क्या होता है, सब कुछ होना चाहिए। क्या सब कुछ होना चाहिए? हुड कवरिंग होनी चाहिए सर का, वाला हुड नहीं जो है ना सर ढक देता है। Hood to completely cover the hair, जैसे बाल ना झड़े। फेस मास्क होना चाहिए, वही जस्ट जैसा कोविड नाइनटीन का पूरा किट होता था। प्लास्टिक शूज, पैर में प्लास्टिक शूज होने चाहिए कि कमरे के अंदर आते ही हो ना पैर डालते हैं उसमें शूज चढ़ जाते हैं कि पैर की गंदगी बाहर वाली अंदर ना आए। स्टेराइल रबड़ ग्लोव्स, हाथ में ग्लव्स होने चाहिए, गॉगल्स जो चश्मा पहनते हैं कई बार ना केमिकल्स वगैरह करते हैं, तो ये सारी चीजें पूरा जो यूनिफॉर्म होनी चाहिए परफेक्ट होनी चाहिए। And air shower is also use for personal to remove any loose shred. तो उन्होंने कई बार देखा होगा कि कई बार बड़े बड़े जैसे मॉल वगैरह में कई बार गए होंगे तो जैसे घुसते हो तो बड़ी तेज सी हवा लगती है। वो हवा इसलिए होती है कि बॉडी के ऊपर कोई कण वगैरह हो या कोई चीज़ ऐसी चीज़ हो तो वो वहीं के वहीं झड़ के वहीं रह जाए, और यहाँ पे तो और अच्छी होती है। तो जब गुजरते हो थोड़ी देर के लिए तो बड़ी तेज एक हवा से निकलती है, एयर शावर होती है, बॉडी पर डैंड्रफ है, कोई बाल है, कोई बाहर का कोई डस्ट लगा हुआ है, तो वो क्या होता है हट जाता है। बात समझ में आई? तो ये वहां पे जो लोग काम करेंगे उनके लिए कुछ प्रिकॉशंस हैं। Okay, now another important topic, admixture services and incompatibility. Admixture यानी कि हमको आईवी, आईवी है इंट्रावीनस, यानी कि जो हम नसों में लगाएंगे, ठीक है, उसके लिए जो मिक्सचर तैयार करेंगे नसों में लगाने के, जैसे कि हमारे ग्लूकोज की बोतल आती है, ठीक है, तो उसमें उसको जब बनाएंगे, उसका मिक्सचर जब तैयार करेंगे, उसके अंदर अलग अलग तरह की दवाई डाल करके वो उसकी सर्विस और इनकॉम्पेटिबिलिटी और क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं उसके बारे में पढ़ लें। तो कह रहा है an IV admixture is a sterile solution. ये एक स्टेराइल सोल्यूशन होता है, ये तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो सकता है कि IV admixture is sterile, non sterile कैसा है। Prepared by mixing one और मोर ड्रग्स, एक या एक से ज्यादा ड्रग्स को मिला करके बनाया जाता है विद आईवी फ्लूइड अलोन और इन कॉम्बिनेशन, ठीक है, एक या एक से ज्यादा ड्रग्स जो आईवी फ्लूइड होता है, जैसे मान लो ग्लूकोज है उसके अंदर दो चार दवाइयां डाल दी जाएंगी, ठीक है, उसको अकेले या कॉम्बिनेशन में, and administered via IV administration set, जो आईवी सेट होता है, देखा ड्रिप वाला जो नसों में घुसाता है, उसके द्वारा इसको फिर दिया जाएगा, एडमिनिस्टर्ड किया जाता है directly to patients vein for medication purpose. Simple, यानी सिंपल सी बात है, जो ग्लूकोज की बोतल हम मार्केट से डायरेक्ट खरीदते हैं, हॉस्पिटल में वो बनाई जाएगी, पेशेंट के नीड के अकॉर्डिंग उसमें कुछ चीजें कम ज्यादा कर दी जाती हैं। क्लियर होगी बातें, सिंपल सा concept. Now following objective expected to achieve by the pharmacist, ये सारी ऑब्जेक्टिव एक्सपेक्ट की जाती हैं एक फार्मासिस्ट के द्वारा। क्या क्या है? Preparation of final product under septic condition, की जो प्रोडक्ट हमारा आईवी बन के तैयार होगा वो सेप्टिक अंडर एसेप्टिक कंडीशन होना चाहिए, ठीक है, एसेप्टिक कंडीशन, ठीक है। Rational choice of additive and mixing technique for avoiding drug interaction. Rational choice, एक तार्किक चॉइस, एक तार्किक दिमाग लगा करके एडिटिव जो उसका चीजें ऐड की जाती है ना, दिमाग लगा के चीजें ऐड करनी है और मिक्सिंग टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा है जिससे कि ड्रग का इंटरेक्शन ना हो। पता चला हमने उसके अंदर ड्रग डाली और इंटरेक्ट कर गई, दिक्कत हो जाएगी पेशेंट को। Appropriate labelling, dispensing and storage for final product, ठीक है ना, एक लेबलिंग वगैरह जो है उसकी डिस्पेंसिंग जो है वो अप्रोप्रिएट करेंगे, उसका स्टोरेज जो है एक प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। <coughs> ये सारी चीजें <coughs> सॉरी, ये सारी चीजें एक फार्मासिस्ट से उम्मीद की जाती है कि वो ये सारे काम करेगा। किसको? iv admixture को बनाते वक्त। Now fluid commonly used for iv admixture, ये एक या दो याद कर लोगे। डेक्सट्रोज है, डेक्सट्रोज या एनएसीएल है, लैक्टेट, लैक्टेटेड रिंगर सॉल्यूशन है ना, और सोडियम क्लोराइड है। कंसंट्रेशन इनका क्या रहता है, पीएच क्या रहता है, थेरेपेटिक यूज, न्यूट्रिएंट, ज्यादातर वो ये न्यूट्रिएंट रिप्लेनिशर, रिप्लेनिशर मतलब वापस से किसी को भर देना, न्यूट्रिएंट्स को वापस से भर देना। डायरिया हो गया है, लूज मोशंस हो गए, बॉडी से न्यूट्रिएंट्स सब निकल गए हैं, तो वापस से न्यूट्रिएंट्स को रिप्लेनिश कर देगा, ठीक है ना। आगे आते हैं, ठीक है, ये कुछ एक या दो याद कर लोगे। Now IV fluids are commonly used for number of clinical condition, कई सारी क्लिनिकल कंडीशन है वहां पर एक वो बता दी, इसको थेरेपेटिक यूज क्या है और क्या क्या चीजें हैं, जैसे कि correction of disturbances in electrolyte balance, diarrhoea वगैरह हो जाता है, बॉडी से इलेक्ट्रोलाइट्स है ना, सोडियम क्लोरीन, इन सब की कमी हो जाती है, तब दिया जाता है। Correction of disturbance in body fluid, body के फ्लूइड जो हमारा ब्लड वगैरह है उसके अंदर अगर कई बार कोई चीज डिस्टर्बेंस हो जाए इलेक्ट्रोलाइट्स के तो ये दिया जाता है। प्रोवाइड बेसिक न्यूट्रिशन, कई बार क्या है पेशेंट खा पी नहीं पा रहा है तो न्यूट्रिशन के तौर पे दिया जाता है। As a vehicle for other drug substance, कई बार क्या होता है जो दवाइयां होती हैं वो इसके अंदर डाल के दी जाती हैं, है ना, कोई एंटीबायोटिक वगैरह है तो ये लगा देंगे और इसके साथ में दिया जाता है, ठीक है, तो व्हीकल की तरह इस्तेमाल करेगा। प्रोवाइड total parenteral nutrition, जिसको हम अभी पढ़ेंगे आगे टॉपिक में, और ये साथ साथ में टोटल पेरेंटरल जो आईवी है, क्योंकि आईवी की तरह ही total parenteral nutrition क्या होता है, केवल आईवी ड्रिप लगती है और सारा का सारा न्यूट्रिशन इसके थ्रू बॉडी के अंदर सीधा ब्लड में जाता है। क्लियर है? तो आईवी के अंदर ही total parenteral nutrition भी आ जाता है। क्लियर है बातें? अब प्रिपरेशन ऑफ iv admixture कैसे प्रिपरेशन करते हैं इसका। Upon receipt of physician, physician का रिसिप्ट जब प्राप्त होती है किसी फार्मासिस्ट को, ठीक है, फिजिशियन ओरिजिनल ऑर्डर शीट, जो फिजिशियन का ओरिजिनल ऑर्डर शीट या उसका जो पर्चा है उस पर जब उसको मिलेगा order, a label must be prepared which provide the following information. उसके बाद एक लेबल तैयार किया जाता है जिसके अंदर पेशेंट का नाम, location, physician name, name of the drug with quantity, कौन कौन से ड्रग्स डाली गई हैं, कितनी क्वांटिटी में डाली गई हैं, डेट ऑफ compounding, कब उसे कंपाउंड किया गया, बनाया गया, एक्सपायरी डेट क्या है, नेम ऑफ फार्मासिस्ट। एक ऐसा लेबल तैयार किया जाएगा और चिपका दिया जाता है उसके ऊपर।
ठीक है, फिर क्या है, prepare the admixture under the laminar air flow. देखो ये जो लैमिनर एयर फ्लो है ये एक तरह का सिस्टम होता है इस टाइप से, ठीक है। इसके अंदर हवा का एक ऐसा सिस्टम बना होता है कि बाहर की कंटेमिनेटेड जो एयर होती है वो इसके अंदर नहीं आती है। इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, इस मिक्सचर को तैयार करते हैं। लैमिनर एयर फ्लो हुड, ये पूरा एक सिस्टम है, using sterile needles and syringes. Needle और सिरिंजेस भी स्टेराइल होनी चाहिए इसको प्रिपेयर करते वक्त। Once the transfer is made, transfer मतलब जो हम चीज दवा बना रहे हैं, metadisc of the container must be replaced. Metadisc is a kind of, हम कह सकते हैं मेटाडिस्क क्या है कि इसको ऐसा समझो कि हमने जो प्रिपरेशन बनाई है उसको एक तरह से हम लोग क्या है, एक तरह से कंप्यूटर है, जैसे कि आजकल वो देखा है, अगर तुम लोग पेंट कराते हो, क्या कराते हो, पेंट, तुमने कोई कलर चूज किया है, क्या चूज किया है, कलर चूज किया हुआ है, ठीक है, कलर चूज किया हुआ है तो उसमें तुमने देखा होगा पेंटर क्या करता है, जो दुकानदार होता है वो बटन दबाता है, केवल कोडिंग होती है, येलो कोड चाहिए खटाक से, तो सफेद पेंट में थोड़ा सा लाल, थोड़ा सा पीला, थोड़ा सा हरा मिल करके वो कलर तैयार होता है, ठीक है ना। तो वही एक तरह से कंप्यूटर का हम कह सकते हैं सॉफ्टवेयर टाइप है, ठीक है, जो हमारा जो ट्रांसफर बन रहा है वो करेक्ट है क्या नहीं है वो फाइनली यहाँ चेक होता है, और जब ये चेक हो जाता है container must be replaced with new seal crimped. और उसका फिर हम यहाँ पे ये समझ लें कि एक सॉफ्टवेयर कंप्यूटर के थ्रू वो सारा, क्योंकि हम लोग चीजें मिक्सअप कर रहे हैं, वो सॉफ्टवेयर के थ्रू किया जा रहा है सारा जो करेक्ट कंसंट्रेशन वगैरह है, और उसके बाद फाइनली हम उसको क्या करेंगे, must be replaced with a new seal crimped, और फाइनली उसमें सील लगा करके उसे पैक कर देंगे, ठीक है। Pharmacist must inspect the final product before dispensing the final admixture. जो फार्मासिस्ट है वो जरूर इंस्पेक्ट करेगा फाइनल प्रोडक्ट को before dispensing the final admixture, ठीक है। सिंपल सी बात है, वो चेकिंग तो करेगा, जाहिर सी बात है कि फाइनल जो एडमिक्सचर दे रहा है, डिस्पेंस करने जा रहा है, तो उसको चेक जरूर करेगा एक बारी। The inspection should contain a review of the level, level check करेगा, clarity of the solution, solution में कोई ऐसा नहीं खराब हो गया हो, and the calculation involve in the preparation, ये जो यहाँ पे जो मेटाडिस्क के थ्रू कैलकुलेशन की गई है उसका लेवल लगा रहता है, वो चेक करेगा सही है कि नहीं है पेशेंट की नीड के हिसाब से। क्लियर है? तो अगेन तुम्हारे पास प्रिपरेशन ऑफ iv admixture, ये तुम्हारे पास क्वेश्चन है जो कि इंपॉर्टेंट है, पक्के से तैयार करोगे इसको। आगे आते हैं, टाइप्स ऑफ iv admixture की बात करें तो इन्फ्यूजन, इंटरमिटेंट और प्रीमिक्स iv admixture. सिंपल यही समझ लेते हैं इसको, आगे रीड करना रहेगा। इन्फ्यूजन, जो तुम लोग डायरेक्ट जो ग्लूकोज है ना लगातार चलता रहता है, कंटिन्यूअस, लगातार, है ना, लगातार, कंटिन्यूअस, ठीक है ना, इन्फ्यूजन कहते हैं उसको हम लोग। इंटरमिटेंट तुमने देखा होगा जब किसी को ड्रिप चल जाती है तो बीच बीच में हम लोग क्या देते हैं, दवाई डालते हैं, ठीक है, बीच बीच में। तो इंटरमिटेंट, इंटरमिटेंट का मतलब होता है टुकड़े में, बीच बीच में, रुक रुक करके। और प्रीमिक्स iv admixture जो पहले से रेडीमेड आ रहे हैं, प्रीमिक्स पहले से मिक्सिंग करके आ रही हैं, उसका इस्तेमाल करेंगे। तो iv admixture तीन टाइप से हो गए, इन्फ्यूजन, इंटरमीडिएट और प्रीमिक्स iv admixture हो गया। तो इन्फ्यूजन क्या है, मोर इफेक्टिव और लेस टॉक्सिक होते हैं, कंटिन्यूस लगातार चढ़ाए जा रहे हैं, basic fluid and electrolyte therapy में इस्तेमाल हो रहा है इनका, और ये जनरली क्या है हमारे ब्लड प्रोडक्ट से मैच करते हुए होते हैं या उनके लिए होते हैं। इंटरमीडिएट में क्या है, पीरियोडिक एडमिनिस्ट्रेशन, बीच बीच में इनका एडमिनिस्ट्रेशन दिया जाता है, इंक्रीज एफिकेसी, क्षमता को बढ़ाते हैं, जैसे कोई एंटीबायोटिक वगैरह बीच में दे दी है, रिड्यूस टॉक्सिसिटी, अब इससे क्या है, टॉक्सिसिटी रिड्यूस रहती है, ठीक है, बीच बीच में दे रहे हैं, लगातार नहीं दे रहे हैं, लगातार देने से हो सकता है कि बॉडी में उसकी टॉक्सिसिटी इंक्रीज कर जाए, और जब ऐसी हो सकती है कंडीशन की बॉडी में टॉक्सिसिटी इंक्रीज करने की संभावना है तो हम रुक रुक के दे रहे हैं, थोड़ा अभी दे दिया, जैसे मान लो एक ड्रग है अभी दे दिया, कुछ देर बाद एलिमिनेट हो जाएगी बॉडी से, फिर दोबारा दे दी जाएगी, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, antibiotics, proton pump inhibitor, pantoprazole है ना, ये देखा होगा तुम लोगों ने, हम लोग जब ड्रिप चढ़ती है तो बीच बीच में एंटीबायोटिक या पेंटाप्रोजोल के इंजेक्शन देते हैं हम लोग। ओके, प्री मिक्स एडमिनिस्टर क्या है, manufactures LVP, large volume parenteral with additives, ठीक है, इसमें जो लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल्स होते हैं, बड़ी बड़ी बोतलें वगैरह आती हैं पहले से, ठीक है, वो रहती हैं, अवेलेबल इन मैनी साइज, ढाई सौ एम एल, पाँच सौ एम एल, हज़ार एम एल, शायद ना देखी हो तुम, तुम लोग तो हॉस्पिटल छोटी छोटी देखते हो। Okay, reduce handling by pharmacy, so chance of contamination is also reduce. अब फार्मेसी के द्वारा इसकी हैंडलिंग ज्यादा हो ही नहीं रही है तो कंटेमिनेशन का चांस, चांस घट जाता है। एग्जाम्पल क्या है, लिडोकेन, पोटेशियम, नाइट्रोग्लिसरीन और डोपामाइन, इसके क्या है एग्जाम्पल है, इनके ये लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल के रूप में आते हैं। क्लियर है, आगे आते हैं। Okay, now iv admixture incompatibilities, iv admixture incompatibilities यानी कि क्या क्या दिक्कतें आ सकती हैं, हम सबको पता है, ड्रग इंटरेक्शन पढ़ लिया है, ठीक है ना, वही सारी इनकॉम्पेटिबिलिटीज है। When simultaneous dilution या administration of two or more drugs that interfere, interfere मतलब दखलंदाजी करते हैं with therapeutic efficacy of medication and patient safety. तो होता क्या, जब एक साथ दो या दो से ज्यादा दवाइयां दे रहे हैं और वो एक दूसरे के एक्टिविटी पे इंटरफेयर कर रहे हैं, तब क्या हो सकता है, इनकॉम्पेटिबिलिटी, दिक्कतें पैदा हो सकती हैं, ठीक है। थेरेपेटिक एफिकेसी पे पेशेंट के इफेक्ट पड़ सकता है, उतनी इफेक्टिव ना रह जाए दवा, कोई ड्रग इंटरेक्शन वाली बात आ जाती है। तो फिजिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी में क्या है, it occur when drug mixture produces an observable modification in the appearance of solution. Clear था सॉल्यूशन मैंने जो बनाया था, लेकिन क्या हो गया, उसके अंदर मटमैलापन आ गया, धुंधलापन सा आ गया। क्यों? क्योंकि उसके अंदर कोई रिएक्शन चालू हो गई होगी आपस में, तो अब वो मेरी प्रिपरेशन क्या हो रही है, खराब हो रही है। फिजिकल, फिजिकल मतलब हो गया जो दिख रही है, फिजिकली टच कर सकते हैं उसको हम लोग। It is also known as pharmaceutical incompatibilities.
इसको हम लोग फार्मास्यूटिकल इनकॉम्पेटिबिलिटीज कहते हैं। इवोल्यूशन ऑफ गैस फिजिकल है, गैस हमको टच कर सकते हैं, छू सकते हैं। प्रेसिपिटेट बन गया, सॉलिड फॉर्म में आ गया कोई चीज, चेंज इन कलर चेंज हो गया या फेज इन्वर्जन हो गया, लिक्विड से सॉलिड बन रहा है या सॉलिड था पिघल गया है, तो फेज इन्वर्जन, फेज ही चेंज हो जा रहा है उसका। तो ये फिजिकल इनकॉम्पेटिबिलिटी, जब उसमें क्या उसके फिजिकल, फिजिकली उसके अंदर कोई चीज चेंज आ रहा है, ठीक है। केमिकल हम सबको पता है, केमिकल यानी केमिकल रिएक्शंस वगैरह जो रहेंगी, it occur when chemical degradation of the drug which shows toxicity और थेरेपेटिक इनएक्टिविटी। केमिकली वो इनएक्टिव हो जाए या टॉक्सिक में बदल जाए केमिकली। सॉल्यूशन अभी भी क्लियर दिख रहा है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि केमिकली वो चेंज हो गया है। इसमें भी ऐसा हो सकता है कि कलर चेंज हो जाए, प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन हो जाए या टर्बिडिटी आ जाए, बट ऐसा हो भी सकता है कि ना आए, लेकिन उसके अंदर केमिकल क्या है बदल चुके हैं। जैसे कि क्या क्या कारण हो सकते हैं, रीजन की बात करें, हाइड्रोलिसिस हो सकती है, है ना। हाइड्रोलिसिस में क्या होगा, store drug in waterproof container, यानी कि हाइड्रोलिसिस मतलब पानी का अगर कोई कण है उसके अंदर चला गया किसी वजह से तो हाइड्रोलिसिस हो सकती है, ड्रग खराब हो सकता है। तो हम लोग ड्रग को कहां स्टोर करेंगे, वाटरप्रूफ कंटेनर में। ऑक्सीडेशन कॉमन है, पढ़ते आ रहे हैं, minimise the exposure time of drug. अगर संभावना है कि वो दवा को ऑक्सीजन लगने के बाद खराब होने की संभावना ज्यादा है तो हम दवा को खोलेंगे, इस्तेमाल करेंगे, फिर तुरंत पैक कर देंगे, बहुत ज्यादा उसको एक्सपोजर नहीं देंगे खुलेगा। Reduction, keep away from suspected reducing agent, जो रिड्यूस कर सकते हैं दवा को उन एजेंट से उसको दूर रखेंगे। फोटोलाइसिस, जो फोटोलाइट से ब्रेक कर सकते हैं, है ना, सिरप वगैरह देखे होंगे ब्राउन एम्बर कलर की बोतल में रखे जाते हैं, तो वही चीज है, store drugs in amber coloured bottles, अगर वो लाइट से खराब हो सकते हैं तो ब्राउनिश कलर की जो बोतल आती है देखा होगा तुम लोगों ने, वो एक्चुअली एम्बर कलर होता है। कैसा कलर होता है, एम्बर कलर, जिसके अंदर जो सिरप रखे जाते हैं, ब्राउनिश कलर की बोतलें आती हैं। क्लियर है बातें? तो कुछ नहीं है बेटा, ये सब मतलब ये मैं फिर बता रहा हूँ, चीजें यहाँ पर एक बार देख लो, आता तुम्हें सब है, समझ लो कि इसके अंदर क्या लिखना है, मन से ही बना के लिखोगे ना क्वेश्चन गलत नहीं होगा, पर थोड़ा थोड़ा दो चार वर्ड जो मेन मेन है उसको दिमाग में रख लेने हैं। थेरेपेटिक इनकॉम्पेटिबिलिटी फिजिकल होगी, केमिकल होगी, therapeutic, it is result from the antagonistic pharmacological effect of several drug in one patient. ठीक है, कई सारे ड्रग्स उनका एंटागोनिस्टिक, उन्होंने एक दूसरे के ऊपर एंटागोनिस्ट, एक ड्रग ने दूसरे ड्रग के ऊपर एंटागोनिस्टिक इफेक्ट दिखाना स्टार्ट कर दिया है, तो थेरापेटिक इनकॉम्पेटिबिलिटी, थेरापेटिक, थेरा <laughs> उसकी थेरापेटिक, इफेक्ट में, उसकी थेरेपी में उसके क्या आ गया, वो आ गया, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, तो उसकी थेरापेटिक एक्टिविटीज हैं ड्रग्स की, वो क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी। हेपारिन विद एंटीबायोटिक, हेपारिन को अगर एंटीबायोटिक के साथ दो तो दिक्कतें पैदा होती हैं। ड्रग आईवी कंटेनर इनकॉम्पेटिबिलिटी, जिस कंटेनर में हमने आईवी को रखा हुआ है उसके साथ उसको क्या कर जाए, रिएक्ट कर जाए, क्या कर सकता है। This incompatibility arise from the chemical reaction of the drug and IV container. जो ड्रग है और आईवी का कंटेनर है उसमें आपस में रिएक्शन हो जाए, यानी कि एडजॉर्प्शन हो सकता है, दवा उसमें एब्जॉर्ब हो जाए या एब्जॉर्ब हो जाए। एक और चीज हो सकती है एक्स, अ, वो सिक्रीशन, सिक्रीशन का मतलब क्या है? कंटेनर से कुछ निकल करके दवाई में आ जाए, ठीक है। तीसरा पार्ट ये भी हो सकता है। अब कॉज ऑफ इनकॉम्पेटिबिलिटी, क्यों इनकॉम्पेटिबिलिटीज हैं, क्यों ये आपस में तालमेल नहीं बैठा पाती हैं, तो बहुत सारे कारण हैं। ड्रग ड्रग इंटरेक्शन है, drug and material of IV container, इनका इंटरेक्शन है। When these are mixed together in similar infusion line, एक ही जो इन्फ्यूजन जिसमें इन्फ्यूज किया जा रहा है उसी में ही सारे ड्रग्स लगाते चले जा रहे हैं। When these are administered one after other in the same infusion line, एक के बाद एक लगाते जा रहे हैं, यहाँ पर साइमल्टेनियस दे रहे हैं और यहाँ पर क्या है, वन आफ्टर अनदर, एक के बाद एक उसी लाइन में, वो जो आईवी सेट का ड्रिप है उसी में लगातार चलाते जा रहे हैं। पहले वाली दवा भी है, ये वाली दवा भी आ रही है, तो दिक्कतें आ सकती हैं। ड्रग्स एंड अनसुटेबल डाइल्यूएंट्स, जो डाइल्यूएंट्स का इस्तेमाल किया गया वो सुटेबल नहीं है। ड्रग्स एंड एडजुवेंट, मतलब जो ड्रग इंटरेक्शन वाली बातें पढ़ी है ना हम लोगों ने, वो कहीं ना कहीं यहाँ सारी फिट हो जाएंगी, अगर वो याद है तो यहाँ लगा सकते हो। इनकॉम्पेटिबिलिटीज के वही सारे कारण होते हैं, कॉमन सेंस की बातें हैं ये। कॉन्सिक्वेंस, क्या परिणाम होंगे, जाहिर सी बात है डैमेज फ्रॉम टॉक्सिक प्रोडक्ट, जब वो ड्रग सही नहीं रहा और टॉक्सिक में बदल गया तो बॉडी को डैमेज करेगा। मल्टी ऑर्गन फेलियर हो सकता है, रीनल फेलियर हो सकता है, सिस्टमिक एलर्जिक रिएक्शंस हो सकती हैं, टिश्यू इरिटेशन हो सकता है, जलन वगैरह पैदा हो सकती है due to major pH modification, body के पीएच में चेंजेस आ सकते हैं जिसकी वजह से टिश्यू इरिटेशन होगा। थेरेपेटिक फेलियर, जो दवाई दी है वो काम ही नहीं कर रही है। Adverse effect of drug incompatibility, उसके कुछ एडवर्स इफेक्ट भी हो सकते हैं, एडवर्स इफेक्ट पढ़ चुके हैं हम लोग, क्लियर है, ठीक है। क्या मेथड है? Mix thoroughly when drug is added to the preparation. कई बार क्या होता है, दवा पूरी तरीके से मिक्सअप नहीं हो पाती तो अच्छे से मिला लो, ये इसका तरीका अपना सकते हैं। Minimise the number of drug mix together in IV solution. अब ये नहीं कि हाँ लिक्विड और सब दवाइयां डाल दो, ऐसा मत करो, ठीक है, एक आध दो डालो, एक फिर थोड़ा चेंज करके डालना, मतलब सारी दवाइयां ये नहीं कि एक ही मिक्स करके डाल दी, कुछ दवाइयां लगता है कि, अ, डिफिकल्ट, अ, दिक्कत कर सकती हैं तो वो दवाइयों को हटा दो। Change the order of mixing, order of mixing change कर दो। अगर कोई दवा पहले डाली है, इसके बाद ए डाला, ए के बाद बी डाला, तो हो सकता है रिएक्ट कर जाए, तो हम क्या करेंगे, ए के बाद सी डाल देंगे, फिर डी डाल देंगे, फिर बी डालेंगे। तो बी के बहुत देर बाद मिला, तब तक ए सी और डी आपस में मिक्सअप कर चुके थे, फिर बी मिक्सअप करेगा, तो हो सकता है उतना रिएक्शन ना हो या रिएक्शन ना ही हो। Ivy admixture should be discarded if not used within 24 hour. जो बनाया है 24 घंटे में इस्तेमाल नहीं हुआ तो उसे फेंक दो, किसी पेशेंट की जान मत लो, ठीक है। बात समझ में आ गया। तो ये अपना क्या हो गया, आईवी एडमिक्सचर के बारे में सारी बातें, ठीक है। अब इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज इसके अंदर क्या थी हमारे पास, एक इनकॉम्पेटिबिलिटी जो अपनी हेडिंग में है, और दूसरा, दूसरा ये वाला parenteral preparation of IV admixture, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट है, इनको पक्के से अच्छे से पढ़ने हैं। अब आते हैं हम लोग टीपीएन।
टीपीएन का मतलब totalparenteralnutrition। सिंपल सा बता दूं, यहां पर खेल खत्म हो जाएगा। तो उन्होंने देखा होगा कई बार मेजर एक्सीडेंट हो गए हैं या इंसान कोमा में है, तो क्या है, मूवीज में दिखाते हैं एक, एक ड्रिप लगा देते हैं, ये भी एक तरीका है। और एक तरीका होता है गले के पास यहाँ पर, यहाँ से थोड़ा सा मोटा रहता है, लगा देते हैं और बोतल के थ्रू न्यूट्रिशन उसकी बॉडी में जा रहा है, बस हो गया totalparenteralnutrition। ठीक है, बात समझ में आ रही है। हम न्यूट्रिशन दे रहे हैं एक ऐसे मरीज को जो उठ बैठ नहीं सकता, या ऐसा हो सकता है इसका पेट गड़बड़ है, उसकी आंतों का इलाज चल रहा है, पेट का इलाज चल रहा है, वो कोई चीज खा नहीं सकता है, तो उस केस में लगातार क्या है, totalparenteralnutrition, लगातार उसकी आईवी सेट के थ्रू लिक्विड उसकी बॉडी में डाला जाएगा जिसके अंदर कंप्लीट न्यूट्रिशन होता है। ठीक है, तो देखें जरा, तो पेरेंटल न्यूट्रिशन, पेरेंटल तो पता ही है ना, पेरेंटरल जिसको हम लोग डायरेक्ट ब्लड में डालते हैं। रेफर टू फीडिंग, फीडिंग मतलब खिलाना, nutrition product to person, Nutrition product हम इंसान को खिलाते हैं इंट्रावीनसली, यानी नसों में डाल करके, bypassing the usual process of eating and digestion. हम बाईपास कर देते हैं, नॉर्मल प्रोसेस है डाइजेशन का और खाने का, वो नहीं रहता इसमें। क्यों नहीं रहता? जैसे मैंने बताया पेशेंट ऐसी सिचुएशन में है कि वो खा पी नहीं सकता है। Now when nutrition mix, uh, when nutrition mixture containing glucose, salt, amino acid, lipids, vitamins and administered to a person, it is called TPN. तो न्यूट्रिशन मिक्सचर के अंदर जब सारी चीजें अवेलेबल हैं और किसी को दी जा रही है तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, totalparenteralnutrition। सिंपल है, पता चल गया होगा ये बात। मकसद क्या है, एम क्या है, to prevent and restore nutrition deficit. अगर किसी की बॉडी में न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी हो गई है तो उसको रिस्टोर करना, वापस से मेंटेन करना। Supply adequate caloric intake and essential nutrients. अगर किसी की बॉडी में कमी है तो हम उसको क्या कर सकें, सप्लाई कर सकें एडिक्वेट, पर्याप्त मात्रा में caloric intake and essential nutrients उसको दे सकें, जिससे कि वो मरीज हमारा रिकवर हो जाए। बच्चों वाली बातें हैं, ठीक है। तो ये totalparenteralnutrition समझ में आ गया है, तो इसको अब तुम मन से बना के भी लिख सकते हो। फिलहाल सिर्फ देख लो क्या क्या है, ये एक चीज थोड़ी समझनी है। दो टाइप से हम लोग देते हैं, central parenteral nutrition. Central parenteral nutrition is delivered through the central vein, usually the superior vena cava. One marks question, located under your collar bone, ठीक है ना, यहाँ पे होता है, which goes directly to your heart, जो डायरेक्ट वो हार्ट में जाती है। अगर हार्ट वाला, आ, वो तुम्हें याद होगा, हम्म, फर्स्ट ईयर की एच ए पी, तो ये वर्ड्स तुम्हें याद होंगे, सुपीरियर वेना केवा, ठीक है ना, सेंट्रल वीन। ओके, फिलहाल इतना समझ लो, सुपीरियर वेना केवा के होते हुए डायरेक्ट हार्ट में जाता है, तो ये सेंट्रल पेरेंटल न्यूट्रिशन कहलाता है। The larger central vein allows large catheter to deliver higher concentration of nutrition with higher calories, जब ज्यादा मात्रा में दिया जाता है, ठीक है। पेरिफेरल पेरेंटल न्यूट्रिशन, पेरिफेरल ये जो अपने विगो वगैरह लग जाती है, है ना, peripheral parenteral nutrition PPN is delivered through a smaller peripheral veins, perhaps your neck और इन वन ऑफ योर लिम्स, या किसी हाथ में, लिम्स मतलब पैर या हाथ में लगा दिया जाएगा, नेक में भी लगा सकते हैं, बट ज्यादातर हाथ में लगाते हैं हम लोग, ठीक है। TPN use to provide partial parenteral nutrition, मतलब पूरी तरीके से नहीं, सेंट्रल में तो पूरा लार्ज बड़े लेवल पे हो गया, यहाँ पार्शियल कुछ चीजें डालनी है, सारी नहीं देनी है हमको। Temporarily using the quicker and easier access to the peripheral vein, जो पेरिफेरल वीन्स होती है हमें इजीली मिल जाती है, वहां पर लगा करके हम कुछ पार्शियल, पार्शियल मतलब जैसे एक तरह से समझ लो डिहाइड्रेशन वगैरह हो गया है, लूज मोशन वगैरह हो गए हैं, ठीक है ना, तो पार्शियल न्यूट्रिशन देना है, जो कमी हो गई है वो कवर अप हो जाएगी। बात समझ में आ गई। इंडिकेशन फॉर यूज, कब कब इस्तेमाल करेंगे टीपीएन का। TPN medication, total parenteral nutrition is only possible choice for patient who do not have GIT functioning, जिनकी जीआईटी फंक्शनिंग नहीं है या उनका जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जीआईटी मुंह से लेकर के एनस तक का पार्ट जो है गड़बड़ है, और who have disorders needing complete bowel rest such as, या कुछ लोगों को ऐसी बीमारी है जिनको बोवल रेस्ट चाहिए, यानी कि आंतों को और पेटों को आराम चाहिए, खाना नहीं डालना है। कौन कौन से हैं? Inability to absorb nutrients via the GIT, GIT, yes, कुछ बीमारियां होती हैं जहां से न्यूट्रिएंट्स पेट से एब्जॉर्ब नहीं हो पाते, उनका इलाज चल रहा होता है। Patient who is not expected to eat sufficiently, ठीक है, या कुछ ऐसी प्रॉब्लम है कि पेशेंट उतना नहीं खा पा रहा है जितना उसे खाना चाहिए। ऑर्गन फेलियर हो रखा है, लिवर, रीनल, रेस्पिरेटरी, तो हम टीपीएन देंगे। मालन्यूरिश्ड ऑन्कोलॉजी पेशेंट, कैंसर हो रखा है पेशेंट को, मालन्यूरिश है, उसके बॉडी में न्यूट्रिशन नहीं है, हम टीपीएन का इस्तेमाल करेंगे। Patient with intestinal cancer, intestine में कैंसर है, नहीं खा पाएगा बेचारा कुछ। Patient with inflammatory bowel disease, है ना, वो बाउल मतलब पेट हो गया अपना, ओवरऑल पेट की बीमारियां हैं सारी कुछ ना कुछ, उस केस में हम लोग टीपीएन का इस्तेमाल करते हैं। अब कंटेंट, तो कंटेंट में ऑब्वियसली बात है टीपीएन में सारी चीजें होंगी, भूल भी जाओ तो सब लिख दो, carbohydrate, lipids, electrolytes, vitamin, protein, सब डाल दो इसके अंदर, ठीक है, सब होता है। कार्बोहाइड्रेट में कौन कौन से होते हैं? Dextrose, monohydrates of glucose used as primary source of carbohydrate, ये याद रखेंगे कौन कौन से कार्बोहाइड्रेट स्पेशली इस्तेमाल होते हैं। Galactose, fructose, sorbitol should not be used as energy source in TPN, इनका इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक है। ये रेडीमेड फॉर्म रहेंगी, इजीली ब्रेक होती है बॉडी में जाके फटाफट एनर्जी देती हैं। लिपिड में linoleic acid is useful as precursor for prostaglandins and in the synthesis of essential fatty acid, तो यहाँ पे हम लोग किसका इस्तेमाल कर रहे हैं? लाइनोलिक एसिड का इस्तेमाल कर रहे हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स में सोडियम है ना, 100 से 200 मिली इक्विवेलेंट, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, क्लोराइड है, कॉमन से है। विटामिन सारे डाल दो, fat soluble, sorry water soluble और फैट सॉल्युबल। तो मेन मेन सारे ही कंटेंट होते हैं टीपीएन के अंदर, भैया तभी तो इंसान जिंदा रहेगा, ये सब तो चाहिए ना बॉडी की फंक्शनिंग के लिए, ठीक है। तो मेन मेन मैंने दे दिया, इसी चार पॉइंट को हम और डिटेल कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल ये अपना मेन कंटेंट यहाँ से कवर अप हो जाता है। क्लियर है बातें? ओके, एडवांटेज क्या है?
ईज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आसानी से दे सकते हैं, ईजियर करेक्शन है यहाँ पर of fluid and electrolyte disturbance. Electrolyte या फ्लूइड का बॉडी में डिस्टर्बेंस हो गया तो इजीली करेक्ट हो सकता है। Allow nutrition support when GI intolerance, intolerance prevent oral और एंटीरल सपोर्ट। न्यूट्रिशन का सपोर्ट होता है जब जीआई गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो होता है इंटॉलरेंट हो जाता है और ओरल और एंटीरल सपोर्ट यानी कि इंसान कुछ खा पी नहीं पा रहा है एक तरह से, इंटेस्ट-, एंटरल होता है इंटेस्टाइन उसका सपोर्ट नहीं कर रहा है एक तरह से। डिसएडवांटेज क्या है, कॉस्ट थोड़ी हाई होती है। कैथेटर एसोसिएटेड इंफेक्शन जो आपको ड्रिप या विगो लगाई जा रही है उससे, उस, उससे होने वाली जो बीमारियाँ हैं कैथेटर एसोसिएटेड इंफेक्शन वो आपको हो सकते हैं। फ्लूइड का ओवरलोड हो सकता है बॉडी के अंदर, कैथेटर एसोसिएटेड थ्रोम्बोसिस जिसकी वजह से जो ब्लड क्लॉटिंग होती है वो हो सकती है, और हाइपरग्लाइसेमिया। तो ये कुछ एडवांटेज है, कुछ डिसएडवांटेज है, बट यस करना तो पड़ेगा, अगर कंडीशन है तो हमें टीपीएन का इस्तेमाल करना पड़ता है। ओके, तो ये हमारा चैप्टर एक ही बार में पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो करना क्या है तुम सबको पता है, पढ़ना है, रिवाइज करना है, ठीक है ना। नोट्स डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिल जाएगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आए बिंदास फोन करो। और अच्छी पढ़ाई करनी चाहते हो ऐप का इस्तेमाल करो, बहुत बच्चे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, सारी फैसिलिटीज यहाँ अवेलेबल है आपके पास, ठीक है ना। इस ऐप की जो कॉस्ट है वो मात्र ग्यारह सौ रुपए है for complete year for all subjects, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम हो, ऐप को लेकर कोई इंक्वायरी हो, मेरे को फोन करो। और सबसे जरूरी काम जो करना है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। ओके, पढ़ोगे ना? Good, all the best.